नमस्कार दोस्तों, मैं Engineer Sujit, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं यहाँ पे आपके लिए लाया हूँ एक तेईस फीट बाय तीस फीट का south facing house plan, two B H K house plan है। और इसका जो फ्रंट है ये साउथ फेस में काफ़ी बढ़िया तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया है और टोटली वास्तु अनुसार इसको प्लान किया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये ब्लॉग। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ये तेईस बाई तीस का two B H K house plan ready है। हमारे कोलकाता के एक क्लाइंट है मिस्टर कुमार, तो उनके लिए हमने हाउस प्लान डिज़ाइन किया था। प्लान की यहाँ पे लंबाई साउथ नॉर्थ मतलब नॉर्थ साउथ लंबाई तीस फीट है और ईस्ट वेस्ट लंबाई तेईस फीट है। साउथ फेसिंग ये प्लान है। तो हमने क्या किया है, यहाँ पे जो मेन एंट्रेंस डोर शो किया है वो ईस्ट फेस में दिखा है, क्योंकि as per vastu east facing door opening अच्छी होती। तो यहाँ पे ये मेन एंट्रेंस डोर जैसे अंदर आते सामने यहाँ पे साउथ ईस्ट कॉर्नर पे लिविंग एरिया प्रोवाइड किया है और साइज रखी है दस फीट बाय दस फीट। उसके बाद यहाँ पे ये तीन फीट की ओपनिंग है। सामने ये वेस्ट फेस में डाइनिंग एरिया प्रोवाइड किया है। डाइनिंग एरिया की साइज रखी है दस फीट छः इंच बाय सात feet. South west corner पे ये स्टेयरकेस ब्लॉक प्रोवाइड किया है। As per vastu staircase block का लोकेशन साउथ वेस्ट कॉर्नर हमेशा अच्छा होता है, तो ये साउथ वेस्ट कॉर्नर पे स्टेयरकेस ब्लॉक और साइज है ग्यारह फीट तीन इंच बाय छः फीट। उसके बाद यहाँ पे ईस्ट फेस में ये किचन प्लान किया है। किचन की साइज रखी है सात फीट बाय सात फीट छः इंच। किचन के यहाँ पे ये भी ओपनिंग तीन फीट की रखी है। उसके बाद यहाँ पर वेस्ट फेस में ये कॉमन टॉयलेट बाथ प्रोवाइड किया है, जिसकी साइज लंबाई ईस्ट वेस्ट सात फीट है और ये नॉर्थ साउथ वेट चार फीट रखी है। यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर पे ये बेडरूम वन है।
और बेडरूम वन की साइज़ रखी है दस फीट छः इंच बाय दस फीट। नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पे बेडरूम टू और इसकी साइज़ रखी है दस फीट छः इंच बाय दस फीट। ये कॉमन टॉयलेट बाथ के सामने यहाँ पे एक छोटी सी लॉबी क्रिएट हो रही है दोनों दरवाजे के सामने, और साइज़ है इसकी छः फीट छः इंच बाय तीन फीट छः इंच। इसमें जो एक्सटर्नल ब्रिक वर्क है उसकी थिकनेस नौ इंच रखी है मैंने। जितने भी बाहरी दीवार है इसकी मोटाई नौ इंच है, और बाकी जो इंटरनल ब्रिक वर्क है अंदर वाली जितने भी पार्टीशन वॉल्स, इसकी थिकनेस, इसकी मोटाई छः इंच रखी है। इसका टोटल एरिया बनता है छः सौ नब्बे square feet. Total construction area twenty three into thirty, तो वो छः सौ नब्बे स्क्वायर फीट। अगर इसकी कॉस्टिंग निकालें हम, टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट अगर निकालें तो वो बनेगी, टोटल एरिया छः सौ नब्बे है तो हमें पर स्क्वायर फीट कंस्ट्रक्शन कॉस्ट चाहिए। तो on an average basic construction cost है एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ तक है। वो डिपेंड करता है आप किस तरह का मटेरियल उसमें यूज़ करते हो। तो हम एवरेज कंस्ट्रक्शन कॉस्ट यहाँ पे कंसिडर करेंगे ट्वेल्व हंड्रेड। तो अगर टोटल कॉस्ट निकालनी है यहाँ पे twelve hundred into six ninety, आठ लाख अट्ठाईस हज़ार, eight lakhs twenty eight thousand, ये यहाँ पे इसकी टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बन रही है। तो इस तरीके की ये टू बी एच के की प्लानिंग है। तो दोस्तों आपको ये प्लान कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आप लोगों को भी बढ़िया तरीके से प्लानिंग चाहिए तो हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया है ऊपर में और डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो आप हमें वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, आपको भी बढ़िया प्लानिंग दी जाएगी। तो ख़त्म करते हैं आज का ये वीडियो, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में और एक बढ़िया हाउस प्लान के साथ। तब तक के लिए thank you.